श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं, हमारी जो भारत भूमि है, हमारी इस भारत भूमि पर अनेकों पेड़ पौधे हैं। वैसे ही दोस्तों हमारी भारत भूमि पर जो भी पेड़ पौधा है, प्रत्येक पेड़ पौधे का एक विशेष महत्व होता है। जैसा कि आप सभी को ज्ञात होगा, पीपल का जो पौधा होता है उसमें भगवान शिव आदि देवताओं का वास होता है। इसी के साथ ही जो तुलसी का पौधा होता है उसमें भगवान श्री हरि विष्णु के साथ ही माता लक्ष्मी का वास माना जाता है। इसी के साथ ही दोस्तों आज हम आपको जिस पौधे के बारे में बताने जा रहे हैं, इस पौधे में भी माता लक्ष्मी का वास होता है। अगर कोई व्यक्ति इस पौधे को अपने घर ले आता है और इसकी विधिवत पूर्वक इसके उपाय करता है तो व्यक्ति की निर्धनता दूर हो जाती है और व्यक्ति को दुर्भाग्य से छुटकारा प्राप्त होता है। इसी के साथ ही दोस्तों आज हम आपको जो पौधे के बारे में बताने जा रहे हैं, यह पौधा बहुत ही चमत्कारी है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करें। हर बार की तरह कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखते और वीडियो को एक छोटा सा कमेंट हर हर महादेव अवश्य दें। दोस्तों अगर आपके घर में धन की बहुत कमी आ रही है, धन आपके घर में बिल्कुल भी नहीं आ पा रहा है, निर्धनता का आपको साथ मिल रहा है और आपके घर में बहुत गरीबी आ रही है, तो ऐसे में दोस्तों आप लोगों ने एलोवेरा का पौधा तो हर जगह देखा होगा। एलोवेरा का पौधा औषधीय कार्यों में लिया जाता है। इसी प्रकार दोस्तों एलोवेरा के पौधे में ये भी माना जाता है कि माता लक्ष्मी का वास होता है। एलोवेरा के पौधे से किए गए उपायों से निर्धनता और गरीबी साथ ही दुर्भाग्य से छुटकारा मिल जाता है। दोस्तों अगर आपके घर में धन की बहुत कमी आ रही है, धन आपके घर में नहीं आ पा रहा है, घर में घर में कलह होता है, तो ऐसे में आप लोग एलोवेरा पौधे का जो फूल होता है, एलोवेरा पौधे का फूल आपको कहीं से भी लाना है और उसे अपने घर में शुद्ध कर आपको रख देना है और आपकी पूजा स्थल पर उसे रखना है। उसके बाद में उस पर आप लोगों को थोड़ा सा लाल कुमकुम छिड़क देना है और एक लाल कपड़े में लपेट कर आपको अपने घर की तिजोरी में रख देना है। दोस्तों कहते हैं कि इस कार्य को करने से घर की निर्धनता दूर होती है, तिजोरी में धन आने लगता है और अनावश्यक धन खर्च कम होता है। ऐसे में दोस्तों इससे माता लक्ष्मी भी प्रसन्न होती है और घर की निर्धनता और गरीबी दूर होती है। उम्मीद करते हैं कि आप लोग इस उपाय को अवश्य करेंगे, बहुत ही कारगर सिद्ध होगा। और आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।